कोरोना के चलते इस बार Uttarakhand के चार धामों में भी सख्त एहतियात बरती जा रही है। केदारनाथ धाम के कपाट बहुत ही सीमित लोगों की मौजूदगी में 29 अप्रैल को खोले जाएंगे। केदारनाथ में एक टीम नवंबर से ही मौजूद है जिसने बर्फ को काटकर रास्ता बना दिया है। पूरे केदारनाथ मंदिर परिसर में बर्फ की मोटी चादर जमी हुई थी, लेकिन रास्तों को साफ कर दिया गया है। इस बीच रविवार को वैदिक मंत्रोच्चार के बीच बाबा केदारनाथ की डोली उखीमठ के ओंकारेश्वर मंदिर से रवाना हो गई है।
और तेईस साल बाद यह पहला मौका है जब बाबा केदार की डोली को गाड़ी में ले जाया जा रहा है। इससे पहले उन्नीस सौ सत्तानवे में डोली को गाड़ी से ले जाया गया था। कोरोना के चलते इस बार किसी को भी डोली के साथ जाने की इजाजत नहीं दी गई है, जिसके चलते केवल दो लोगों के साथ डोली को गाड़ी में रवाना किया गया। डोली 28 तारीख की रात को केदारनाथ धाम पहुंच जाएगी। वहीं गंगोत्री धाम के कपाट रविवार को अक्षय तृतीया के मौके पर खोल दिए गए। यहां भी lockdown का पालन किया गया और बेहद ही कम लोगों की मौजूदगी में कपाट खोले गए। बद्रीनाथ धाम के कपाट 16 मई को खोले जाएंगे। उससे पहले वहां पर कोने-कोने को सैनिटाइज करने का काम किया जा रहा है।